पिछले कुछ दिनों में इंटरनेट पर सबसे ज्यादा देखी गई है रणबीर और आलिया की शादी की पिक्चर्स। ये पिक्चर्स बेहद क्यूट है और इनमें सिर्फ प्यार ही प्यार है। लेकिन अब रणबीर और आलिया की शादी की ही कुछ पिक्चर्स को देखकर लोग उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि इतना क्यों कर रहे हो, थोड़ा रुक भी जाओ। क्या करने की बात कर रहे हैं? वेल, किस करने की बात कर रहे हैं। आलिया और रणबीर की शादी में एक वेस्टर्न टच तो रहा है। इंडियन शादी थी लेकिन उसमें वेस्टर्न टच 100% रहा है। यही कारण है कि ना बारात निकली ना दूल्हा घोड़ी चढ़ा, बस घर के अंदर ही ये शादी हो गई। और फेरे को लेकर भी कहा जा रहा है कि छह फेरे लिए या चार फेरे लिए। इसी बीच रणबीर और आलिया ने अपनी शादी की जितनी भी सेरेमनीज थी उन्हें डेढ़ दिन में निपटाया और हर एक सेरेमनी पूरी होने के बाद रणबीर आलिया ने किस किया है। यही कारण है कि दोनों की लिप लॉक की कई सारी पिक्चर्स भी आई है शादी की। जहां इन पिक्चर्स को देखकर लोगों को लगा कि दोनों के बीच कितना प्यार है, वहीं अब सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने रणबीर और आलिया को ट्रोल भी किया है कि अब शादी हो गई है, अब पूरे साल यही करना है। एक यूजर ने कहा कि पक गया हूं चुम्मा चाटी देखकर, अब सुहाग रात भी क्या मंडप में ही मनाओगे। वहीं एक और यूजर ने फेरों पर तंज कसते हुए कहा कि फेरों से ज्यादा तो इन्होंने किस कर लिया इनकी शादी में। तो दूसरे ने कहा कि अब बस भी करो, अगली एनिवर्सरी तक तुम्हें यही करते रहना है। तो एक और यूजर ने कहा ये कितनी कोशिश कर रहे हैं वेस्टर्न कल्चर को कॉपी करने की, कम से कम तुम इस बात के लिए तो इन्हें अप्रिशिएट कर लो। यानी कि कह सकते हैं कि इन्होंने शादी भी हॉलीवुड से कॉपी की, बॉलीवुड में क्या कुछ भी ओरिजिनल नहीं है। जहां बॉलीवुड में फिल्में जो है वो या तो हॉलीवुड की रीमेक बनती है या हॉलीवुड से इंस्पायर्ड बनती है, वहीं शादियां भी अब हॉलीवुड की तरह होने लगी। आपको बता दें कि इससे पहले रणबीर और आलिया की शादी में घोड़ा नहीं इस्तेमाल करने की बात पर आलिया की मदर सोनी राजदान ने कहा था कि एक हॉर्स फ्री वेडिंग है, जिसके लिए भी भट्ट फैमिली को काफ़ी ट्रोल किया गया कि घोड़ी पर बैठ के जाना तो हमारा ट्रेडिशन है, इसमें कौन सी क्रुएल्टी है और क्या फिल्में जब बनती है, जब फिल्मों की शूटिंग होती है तब जानवरों का इस्तेमाल किया जाता है तो वो क्रुएल्टी नहीं, जो नॉनवेज बनता है बॉलीवुड की पार्टियों में भर भर के वो खाया जाता है, क्या वो एनिमल क्रुएल्टी में नहीं आता है? क्या सिर्फ घोड़े पर बैठकर जाना ही एनिमल क्रुएल्टी है?